Hi friends, welcome है हमारे यूट्यूब चैनल्स पे। Today we have selected test number 16। Friends, ये हमारा टेस्ट नंबर 16 है। इस पे बात करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है भारत के प्रमुख अनुसंधान केंद्र या शोध संस्थान के। अक्सर Exams में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, इसलिए ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये जितने भी स्टेट के PCS Exams होते हैं, RRB, NTPC, railway, all state nursing exams, तो उनका एक सिलेबस होता है। अनुसंधान केंद्र, कौन सा अनुसंधान केंद्र या रिसर्च सेंटर कहाँ स्थित है, ये PCS, railway, SSC, IB, intelligence bureau and UPPCS, MPPCS, Bihar, CDS, NDA के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। और पेट का सिलेबस भी यही है कि उस पर भी एक या दो क्वेश्चन अनुसंधान केंद्र से पूछे जाएंगे। जितने भी भारतीय अनुसंधान केंद्र हैं, यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अक्सर Exams में क्वेश्चन पूछा जाता है, हर एक Exams में बन जाता है। आर्मी और पुलिस के लिए भी यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं जो अक्सर Exams में यहीं से पूछ लिए जाएंगे। चलिए पढ़ लेते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। जो भी अनुसंधान केंद्र आपके Exams में आएंगे यहीं से फंस जाएंगे, क्योंकि हमने ए टू जेड जो भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं अक्सर Exams में पूछे जाते हैं, वही हमने यहाँ पर कवर किए। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? Where is the National Institute of Rural Development located? कहाँ स्थित है? आप पढ़ लें क्वेश्चन अच्छे से। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा। क्या? ऑप्शन सी हैदराबाद में स्थित है राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान। इसी को National Institute of the Rural Development कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर Exams में पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख लें, थोड़ा डिटेल्स भी मेंशन है आपके लिए जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है आपके Exams के लिए। IRDA बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण कहा जाता है। काफ़ी टफ वर्ड है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार Exams में पूछा गया क्वेश्चन है। बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? हैदराबाद। हैदराबाद की अगर वर्तमान में बात करें तो ये किस स्टेट के अंतर्गत आएगा? तो ये तेलंगाना के अंतर्गत आएगा। ओके, किस स्टेट के? तेलंगाना के। और इसकी जो स्थापना दिवस है, एस्टेब्लिशमेंट ईयर है 2 जून 2014। कितना? 2 जून 2014 इसका जो स्थापना हुआ था 2 जून 2014 को हुआ था, तो ये बात भी ध्यान रखनी है। तो IRDA mostly यही दिया जाता है, IRDA यहाँ पर हमने पूरा मेंशन किया है, बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण। कुछ भी Exams में दिया जा सकता है, तो ध्यान में रखना है आपको, हैदराबाद इसका आंसर होगा। ओके, जो क्वेश्चन बताया था उसका भी आंसर ध्यान रखिए। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान, इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ है? हैदराबाद में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 2, आपकी स्क्रीन पर पढ़ लें फिर अपना आंसर बताएं। भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Where is the headquarter of the RBI या Reserve Bank of India located, कहाँ पर स्थित है?
इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, मुंबई में स्थित है। मुंबई कहाँ है? महाराष्ट्र में। और इसे भारत की इंडस्ट्रियल कैपिटल के नाम से भी जाना जाता है। किसे? मुंबई को। ओके, तो ध्यान रखना है। और भारत की जो राजधानी है वो नई दिल्ली है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए Exams में कि भारत की औद्योगिक राजधानी क्या है या इंडस्ट्रियल कैपिटल्स क्या है, तो आप बताएंगे आंसर मुंबई। ओके, ये महाराष्ट्र में है। यहाँ पर आप देख ले, यहाँ से कुछ क्वेश्चन बन जाते हैं जो पॉइंट मेंशन है, खासकर पब्लिक सर्विस कमीशन पीसीएस में। The Reserve Bank of India was established on 1 April 1935। 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी। लेकिन जब भी क्वेश्चन पूछा जाता है किस अधिनियम के तहत हुई थी, ये क्वेश्चन तो पूछ लिया जाता है अक्सर हर एक Exams में। जो आरबीआई की स्थापना थी कब हुई थी, तो 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। पब्लिक सर्विस कमीशन में ये क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है, इसकी जो स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी, या कभी-कभी डेट मेंशन नहीं की जाती तो आपसे पूछा जाता है आरबीआई की जो स्थापना हुई थी वो किस अधिनियम के तहत हुई थी। जब आपसे एक्ट पूछा जाएगा तब आप बताएंगे 1934, क्या 1934 के अधिनियम के तहत। ये आरबीआई का ही अधिनियम है, तो ध्यान में रखना है आरबीआई के अधिनियम 1934 के तहत इसकी स्थापना की गई थी। किसकी? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की। पहले इसका जो हेडक्वार्टर था वो कोलकाता में स्थित था। कहाँ? जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है इसका जो पहला हेडक्वार्टर था ये कोलकाता में स्थित था, बाद में ट्रांसफ़र हुआ तब ये मुंबई आया। ओके, तो ध्यान में रखना है जब इसका राष्ट्रीयकरण किया गया तो कब किया गया था? 1949 को किया गया था, उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था। अक्सर जो आपके Exams में क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो ये पूछा जाता है आरबीआई की जो स्थापना हुई थी कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, नेशनलाइजेशन कब हुआ था, नेशनलाइज्ड कब हुई थी? 1949 को हुई थी। ये बात ध्यान रखना है। पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए पीसीएस में ये पॉइंट ज़्यादा पूछा जाता है कि जो आरबीआई की स्थापना हुई थी वो किस अधिनियम के तहत की गई थी? 1934 के अधिनियम के तहत की गई थी। ओके, अब चलते हैं इसके बारे में और जो पॉइंट पूछे जाते हैं जो काफ़ी इंटरेस्टिंग होते हैं। आरबीआई को बैंकों का बैंक भी कहा जाता है और इसे केंद्रीय बैंक के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट आप पढ़ लें, केंद्रीय बैंक के नाम से भी जाना जाता है। इसी को सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया कहा जाता है, केंद्रीय बैंक कहा जाता है। अगर आपसे Exams में पूछा जाए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ है तो आप बताएंगे मुंबई में। ओके, आरबीआई और स्टेट बैंक, आरबीआई जो है और जो स्टेट बैंक है इन दोनों का हेडक्वार्टर मुंबई में ही। कहाँ है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और भारतीय स्टेट बैंक। तो ध्यान में रखना है ये दोनों का हेडक्वार्टर मुंबई में है। मोस्टली जितनी भी बैंकें होती है मोस्टली सभी का जो हेडक्वार्टर है मुंबई में है, कुछ का छोड़ के, जैसे पंजाब का हो गया और दो, दो चार बैंकों का छोड़ के मुख्यालय उनका दो चार पांच बैंकों का इधर उधर है, बाकी मोस्टली बैंकों का जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। तो ये बात ध्यान में रखनी है अपने। क्वेश्चन नंबर है नेक्स्ट, यहाँ पर पढ़ लें क्वेश्चन नंबर 3।
क्वेश्चन नंबर थ्री पे पूछा गया है, भारतीय हीरा संस्थान केंद्र कहाँ स्थित है या भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थित है? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। यहाँ पर डायमंड का काफ़ी काफ़ी ज़्यादा काम किया जाता है, हीरा वाला काम, ठीक है। जो भारतीय हीरा संस्थान है ये सूरत में है, ये गुजरात में पड़ता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four. Question number four पे दिया गया केंद्रीय औषधि एवं विष अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर Exams में पूछा जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, क्या लखनऊ में स्थित है, ठीक है। इसे सीडीआरआई के नाम से भी जाना जाता है, केंद्रीय औषधि एवं विश्व अनुसंधान संस्थान, ये लखनऊ में, लखनऊ यूपी में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five. Question number five पे दिया गया राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? इसे नीरी के नाम से भी जाना जाता है। कई बार इसे फुल फॉर्म भी इसका दिया जाता है Exams में, नीरी, नीरी के नाम से भी जाना जाता है, पूछ लिया जाता है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है। इसका जो हेडक्वार्टर है option B is the right answer, Nagpur. Nagpur कहाँ है? महाराष्ट्र में है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये क्वेश्चन और ध्यान में रखना है। और भी एक क्वेश्चन जो ज़्यादा पूछा जाता है अक्सर Exams में, पब्लिक सर्विस कमीशन में पूछा जाता है और एसएससी सीजीएल्स में और भी अदर Exams में पूछ लिया जाता है। भारतीय वन एवं प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है? तब इसका राइट आंसर होगा भोपाल में स्थित है। कहाँ? भोपाल में स्थित है। जब क्वेश्चन पूछा जाए राष्ट्रीय पर्यावरण एवं अभियांत्रिकी अनुसंधान या भारतीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान, अभियांत्रिकी का मतलब होता है इंजीनियरिंग, ठीक है, तो ध्यान में रखना है अपने। तो आप यहाँ पर ये देख सकते हैं national in national environment engineering research institute कहा जाता है इसे। तो आप आंसर बताएंगे नागपुर महाराष्ट्र। जब आपसे उस पर वर्ड लगा हो प्रबंधन, भारतीय प्रबंधन अनुसंधान केंद्र, तब आप अनुसंधान अनुसंधान संस्थान लिखा जाएगा, ठीक है, तब आप बताएंगे भोपाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन नंबर क्वेश्चन पे इसी तरह क्वेश्चन मेंशन किया है, वहाँ पर भी ध्यान दें। यहाँ लिखा है केंद्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? इसका जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय, option B is the right answer होगा, नई दिल्ली में स्थित है। आप देख लिए question number seven, question number seven और फाइव ये कुछ मिलते जुलते क्वेश्चन होते हैं, अक्सर Exams में पूछे जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा डाउट होता है। यहाँ पर देख ले केंद्रीय वन एवं पर्यावरण शोध संस्थान कहाँ स्थित है? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, है ये देहरादून में है। कहाँ? देहरादून में। ये उत्तराखंड यूके, उत्तराखंड में पड़ता है। ओके, तो इन क्वेश्चन पे थोड़ा फोकस करना है आपको। यहाँ पर देख ले क्वेश्चन नंबर एट है आपकी स्क्रीन पर, केंद्रीय चावल शोध संस्थान कहाँ स्थित है? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा। कई बार पब्लिक सर्विस कमीशन और भी आर्मी पुलिस में भी पूछा जाता है क्वेश्चन ये, केंद्रीय चावल शोध संस्थान कहाँ स्थित है? ओके, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा कटक। कटक कहाँ स्थित है? उड़ीसा में। ओके, यहाँ पर एक झील पाई जाती है जिसे लैगून झील के नाम से जाना जाता है। ये एशिया की सबसे बड़ी झील होती है। लैगून झील क्या होती है थोड़ा समझ लेते हैं। जब भी क्या होता है यहाँ पर जो पानी भरा होता है, इसके बाद क्या होता है यहाँ पर सैंड थोड़ी सी जम जाती है, बालू थोड़ी सी जम जाती है और यहाँ पर पानी जो फील होता है, इसी को लैगून झील के नाम से जाना जाता है। मतलब समुद्र से लगी हुई झीलें जो भी होती हैं, समुद्र से जो भी कोस्टल एरिया में झीलें होती हैं, लेक होती है, उसी को लैगून झील कहा जाता है। ये एशिया की सबसे बड़ी झील है, ये एशिया की सबसे बड़ी लैगून झील है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Question number nine पे दिया गया है डीएनए फिंगर प्रिंटिंग केंद्र कहाँ स्थित, where is the DNA finger printing centre located. इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, हैदराबाद में स्थित है। कहाँ? हैदराबाद में। डीएनए फिंगर प्रिंटिंग केंद्र जो सेंटर है ये स्थित है हैदराबाद में। कई बार Exams में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख ले, थोड़ा सा इससे मिलता जुलता, बस इसी बात को मेंशन किया गया है। The centre of the for the DNA fingerprinting and diagnostic CDFD is an Indian biotechnology research centre located in Hyderabad. Hyderabad situated in the state of the Telangana. Okay, next question है question number ten. Question number ten पे दिया गया है एशिया का पहला डीएनए बैंक कहाँ स्थित है? Where is the Asia first DNA bank located. इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, लखनऊ में स्थित है। कहाँ? लखनऊ में, यूपी में स्थित है। ये एशिया का पहले डीएनए बैंक है, डीएनए बैंक। ओके, तो ध्यान में रखना है क्वेश्चन नंबर नाइन और इलेवन एक जैसे होते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है एशिया का जब भी वर्ड लगाओ, एशिया का पहले डीएनए बैंक कहाँ है, तब आप बताएंगे लखनऊ में है। कहाँ? लखनऊ में। और जब क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा डीएनए फिंगरप्रिंटिंग केंद्र कहाँ है, तब आप बताएंगे हैदराबाद। ओके, क्वेश्चन नंबर आप यहाँ पर देख लें, इसकी स्थापना किसने की थी? Asia first DNA bank launched in Lucknow. कहाँ लॉन्च किया गया था पहली बार? लखनऊ में किया गया था। Asia's only and world second, ये एशिया का पहला या अकेला डीएनए बैंक है। दूसरे नंबर का वर्ल्ड में बात करेंगे, संसार में, दुनिया में, तो ये दूसरे नंबर का है। This bank has been established by the doctor Shahid Ahmed. ये बैंक डॉक्टर शहीद अहमद के द्वारा स्थापित किया गया था। ये डायरेक्टर हैं आई क्यू आर ए के, ये बायोटेक सर्विसेज के ये क्या है, डायरेक्टर है। तो ध्यान में रखिए जो पहला डीएनए बैंक एशिया का स्थापित किया गया था लखनऊ में किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? डॉक्टर शहीद अहमद के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर है इलेवन पढ़ लें फिर अपना आंसर बताना चाहें तो आप बता सकते हैं। इन द लास्ट बताएं आपने कितने क्वेश्चन सही किए। क्वेश्चन नंबर है इलेवन, केंद्रीय दलहन शोध संस्थान कहाँ स्थित है? काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, अक्सर पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। ऑप्शन सी उसका राइट आंसर होगा, कानपुर में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ये यूपी ट्रिपल एफ सी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और पेट Exams का भी सिलेबस है और हर एक Exams में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थित है? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, मैसूर। कहाँ है? कर्नाटक में। ओके, तो मैसूर कर्नाटक में स्थित है। आप अपना आंसर यहाँ पर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर है थर्टीन, तेरह नंबर क्वेश्चन देख ले फिर अपना आंसर बताएं। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर क्या होगा? Option D is the right answer, Jaduguda, ये झारखंड में है। Okay, right answer option D.
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा भोपाल में। ओके, भारतीय मृदा, मृदा मतलब होता है मिट्टी, सॉइल, ठीक है। तो विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? भोपाल में स्थित है। A option is the right answer. Question number है फिफ्टीन, फिफ्टीन पे दिया गया है केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। काफ़ी पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, ऑप्शन बी राजमुंद्री। राजमुंद्री कहाँ है? AP, AP means Andhra Pradesh. Okay, तो ये आंध्र प्रदेश में केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान। Okay, option B is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर सिक्सटीन, सोलह नंबर पे दिया गया है केंद्रीय ट्रैक्टर संस्थान कहाँ स्थित है? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, नई दिल्ली में स्थित है। ओके, कई बार पूछा जाता है, मैचिंग के लिए आता है पब्लिक सर्विस कमीशन में। क्वेश्चन नंबर है सेवनटीन, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, लखनऊ में स्थित है भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, एटीन पे दिया गया केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है, जहाँ पर इनकी रिसर्च होती है? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, शिमला हिमाचल प्रदेश में। Okay, option C is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, नाइनटीन पे दिया गया है जीवाणु प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थित है? Where the institute of the microbial technology located, कहाँ स्थित है? Option D is the right answer, Chandigarh. Chandigarh Punjab में है, ये पंजाब की भी कैपिटल है, हरियाणा की भी कैपिटल है। ओके, तो ध्यान में रखना है। और एक पॉइंट है, इसे सिटी ऑफ ब्यूटी के नाम से भी जाना जाता है। ये पॉइंट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखें इसे। चंडीगढ़ को ये यूनियन टेरिटरी है, ये पॉइंट भी याद रखें, केंद्र शासित प्रदेश है और सिटी ऑफ ब्यूटी के नाम से भी जाना जाता है किसे? चंडीगढ़ को। और ये पंजाब और हरियाणा की कैपिटल है, दो राज्यों की कैपिटल चंडीगढ़ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी, ट्वेंटी पे दिया गया भारतीय मौसम वेधशाला कहाँ स्थित है? अक्सर Exams में पूछा गया क्वेश्चन है ये। ऑप्शन यहाँ पर देख लें क्वेश्चन, फिर ऑप्शन देख लें अपने। भारतीय मौसम वेधशाला कहाँ स्थित है? Where is the Indian weather observatory located? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, पुणे में स्थित है। पुणे मतलब पुणे, ओके, पूना, पूना कहाँ है? महाराष्ट्र में। ओके, एम एच, तो आपको ध्यान रखना है कहाँ है, पुणे, ऑप्शन ए या पूना कहें। यहाँ पर देख लिए क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन पे दिया गया है भाभा अनु भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? Where is the Bhabha atomic research centre located? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा मुंबई में स्थित है। मुंबई कभी-कभी मुंबई दिया जाता है ऑप्शन में, बाय the way Mumbai ना हो तो ध्यान में रखना है ट्रॉम्बे दिया जाता है। क्या?
ट्राम्बे दिया जाता है। तो मोस्टली मुंबई मिल जाएगा, लेकिन बाय द वे ऑप्शन में ना मुंबई दिया हो तो आपको ध्यान रखना है इस तरह ट्राम्बे दिया जाएगा, ट्राम्बे ओनली दिया जाएगा। ट्राम्बे ये भी महाराष्ट्र में मेन प्लेस का नाम ट्राम्बे है, लेकिन जो डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, एरिया पड़ता है, वो मुंबई का पड़ता है। तो अक्सर Exams में मुंबई रखा जाता है, बाय द वे ना दिया जाए क्योंकि कई Exams में ट्राम्बे भी ऑप्शन दिया जाता है। ओके, जो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर थे, इसके जो फाउंडर थे, संस्थापक थे, वो कौन थे? डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। ये इनका पूरा नाम होता है डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। तो आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू पे दिया गया है केंद्रीय चमड़ा शोध संस्थान कहाँ स्थित है? Where is the central leather research institute located? क्या होगा इसका right answer? Option A is the right answer, Chennai में स्थित है। ये सेंट्रल लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट है और इसकी इकाइयाँ जो हैं दो यूनिट हैं, एक है कानपुर में और दूसरी है आगरा में। तो ध्यान में रखना है, जब आपसे इकाई पूछा जाए इनकी और कौन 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 सी हैं तो आप बताएंगे कानपुर में भी है और आगरा में भी है। लेकिन जब आपसे केंद्रीय पूछ लिया जाएगा तब आप बताएंगे चेन्नई इसका राइट आंसर होगा, जिस तरह क्वेश्चन पे दिया गया है। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री पे दिया गया है भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कई बार Exams में पूछा गया है, खासकर पब्लिक सर्विस कमीशन में कई बार आता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा झांसी, उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 24, 24 पे दिया गया है भारतीय सब्जी या इसे साग भाजी कहा जाता है, अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन आप डी भी देख ले क्या दिया गया है, फिर अपना आंसर आप बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर पे दिया गया है भारतीय साग सब्जी इंडियन वेजिटेबल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? Option C is the right answer होगा वाराणसी। कहाँ? वाराणसी। ये शहर वाराणसी गंगा नदी के किनारे स्थित है, कई बार Exams में पूछा गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty five, twenty five very very important, Bharat का सुनामी चेतावनी केंद्र कहाँ स्थित है? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, भारत का सुनामी चेतावनी केंद्र हैदराबाद में स्थित है। हैदराबाद तेलंगाना के अंतर्गत आने वाला राजधानी है। ओके, अभी भी क्या है जो आंध्र प्रदेश है इसकी दस साल के लिए अमेंडमेंट हुई थी, दस साल के लिए जो राजधानी रहेगी आंध्र प्रदेश की भी क्या रहेगी, तेलंगाना ही रहेगी। लेकिन जो आंध्र प्रदेश की नई राजधानी राजधानी है वो अमरावती है। क्या? अमरावती। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पढ़ ले, केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? यहाँ पर सेंट्रल कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट के बारे में बात किया गया है। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, नागपुर में स्थित है। नागपुर मतलब महाराष्ट्र में। तो ध्यान रखिए कई बार Exams में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, अक्सर कंफ्यूजन करने वाला क्वेश्चन और कई बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। हिमालय माउंटेनियरिंग संस्थान कहाँ स्थित है? Very very important, option C is the right answer, Darjeeling में स्थित है। कहाँ? दार्जिलिंग में। दार्जिलिंग पड़ता है वेस्ट बंगाल में। कहाँ? पश्चिम बंगाल। ये पश्चिम बंगाल के जो ऊपरी सिरा होता है जहाँ पर सिक्किम है, ये सिक्किम के पास वाला एरिया दार्जिलिंग कहलाता है। ये पर्वतीय नगर है और दुनिया की जो सबसे नंबर वन की चाय मिलती है या बनती है वो दार्जिलिंग की होती है। सबसे पहले जो जीआई टैग दिया गया था वो दार्जिलिंग चाय को दिया गया था। ओके, जीआई टैग का मतलब होता है geographical indication. Okay, next question पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर ट्वेंटी एट। ट्वेंटी एट पे मेंशन है जीबी पंत हिमालयन पर्यावरण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? क्या होगा इसका right answer? Option B is the right answer, Almora. ये उत्तराखंड में पड़ता है। ओके, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, आप पढ़ लें यहाँ पर, अगर आपसे इस तरह पूछ लिया जाए Exams में, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? क्वेश्चन आप पढ़ लेना है, ट्वेंटी एट पे जो दिया गया है। फिर इसके बाद आपको अगर इस तरह पूछा जाए ग्रेट हिमालयन, तो ये कुल्लू हिमाचल प्रदेश में। जब नेशनल पार्क पूछा जाएगा तो आप कुल्लू, ये डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल प्रदेश का। लेकिन जब भी आपसे क्वेश्चन में जिस तरह पूछा गया था कि जीबी पंत हिमालयन पर्यावरण, तब आप बताएंगे उत्तराखंड के अल्मोड़ा में। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर थर्टी, यहाँ पर देख लें twenty sorry twenty nine, twenty nine पे दिया गया है भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये कोलकाता में स्थित है। Option A is the right answer. Eighteen ninety में इसकी स्थापना हुई थी, अठारह सौ नब्बे में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी, थर्टी पे दिया गया भारतीय प्राणी या जंतु विज्ञान सर्वेक्षण विभाग कहाँ स्थित है? इसका भी राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, कोलकाता में इसका भी हेडक्वार्टर है। B S I and the Z S I, B S I biological survey of India and zoological survey survey of India, दोनों का जो हेडक्वार्टर है वो कोलकाता में है। कई बार Exams में पूछा जाता है तो ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर है थर्टी वन, थर्टी वन पे दिया गया है केंद्रीय शुष्क भूमि खेती अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, खासकर public service commission, SSC, CGLs के लिए और भी अदर्स Exams जो भी हायर Exams होते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, हैदराबाद में। कई बार Exams में जब भी पेपर टफ बनता है तो ऐसे क्वेश्चन रखे जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केंद्रीय शुष्क एवं भूमि खेती, इस यहाँ से आपको क्रैश करना है क्वेश्चन को। भूमि खेती अनुसंधान संस्थान ये हैदराबाद में है। ओके, यहाँ पर आप देख लें जो भी क्वेश्चन अभी तक पूछे गए पब्लिक सर्विस कमीशन में, ये पूछे गए थे एक क्वेश्चन पूछा गया था केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान कहाँ है, आप बताएंगे बीकानेर राजस्थान में। दूसरा होता है पॉइंट, राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान कहाँ स्थित है, ये जयपुर में स्थित है। कहाँ? जयपुर में। तो इन क्वेश्चनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, आपको समझना होगा यहाँ पर क्या डिफरेंस है। ओके, केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान बीकानेर बताएंगे, जब भूमि खेती लिखा हुआ अनुसंधान संस्थान तब आप हैदराबाद बताएंगे। जब आपसे राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान पूछा जाएगा तब आप जयपुर बताएंगे। ये सभी राजस्थान में है, ओके, हैदराबाद को छोड़ के। क्वेश्चन नंबर है थर्टी टू, यहाँ पर पूछा गया है राष्ट्रीय हिमालयन हिमनद विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है। अब क्या होगा इसका राइट आंसर, काफ़ी रिसर्च चलती रहती है यहाँ पर। Option D is the right answer, Dehradun. Dehradun ये उत्तराखंड की कैपिटल है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगर आपको आता हो तो आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में जो उत्तराखंड की नई कैपिटल्स बनाई गई है वो कौन सी, उसका नाम क्या है। इसे नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे। आप यहाँ पर देख लें क्वेश्चन नंबर है थर्टी थ्री, थर्टी थ्री पे दिया गया है वर्षा वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है। अब आप ऑप्शन पढ़ सकते हैं, फिर अपना आंसर बता सकते हैं। वर्षा वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option B is the right answer, कहाँ? जोरहाट असम में। Okay, option B is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, थर्टी फोर पे दिया गया है परमाणु खनिज अनुसंधान और अन्वेषण निदेशालय कहाँ स्थित है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। Option C is the right answer, Hyderabad में। कहाँ? हैदराबाद में। परमाणु खनिज अनुसंधान और अन्वेषण जो निदेशालय है वो हैदराबाद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव, थर्टी फाइव पे पूछा गया है भारतीय कृत्रिम अंग निर्माण निगम कहाँ स्थित है। इसे एलमिको के नाम से भी जाना जाता है। यहीं पर क्या होता है, जो भी कृत्रिम अंगों का निर्माण किया जाता है, आर्टिफिशियल लिम्स बनाए जाते हैं यहाँ पर। तो इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ पर आप ऑप्शन ए पे लिख लेना कानपुर। क्या कानपुर में बनाए जाते हैं। यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हुई तो आप यहाँ पर लिख लेंगे कानपुर। भारतीय कृत्रिम अंग निर्माण केंद्र जो स्थित है वो जिसे एल्मिको के नाम से जाना जाता है, ये कानपुर में है, कानपुर उत्तर प्रदेश में। ओके, तो यहाँ पर ध्यान रखें, यहाँ पर जो भी कृत्रिम अंग बनाए जाते हैं, जैसे हाथ पैर, जो लोग भी हैंडीकैप्ड होते हैं, अपाहिज होते हैं, उनके जो बॉडी पार्ट बनाए जाते हैं वो कानपुर में बनाए जाते हैं, उत्तर प्रदेश कानपुर में। इसे एल्मिको के नाम से भी जाना जाता है, A L M I C O. Okay, तो ध्यान में रखना है, ऑप्शन ए पे आपको कानपुर मेंशन कर लेना है, या अपना आंसर जो भी लिखेंगे आप कानपुर लिखेंगे। कृत्रिम अंग, कृत्रिम अंग का मतलब होता है आर्टिफिशियल लिम्स बनाए जाते हैं, बॉडी के कोई भी पार्ट जो भी हैंडीकैप्ड पर्सन होते हैं या अपाहिज होते हैं उनके लिए यहाँ पर बॉडी पार्ट बनाए जाते हैं और पूरे इंडिया में सेल किए जाते हैं। तो ध्यान में रखें, ऑप्शन जो उत्तर पे लिखा है आप आंसर देख सकते हैं, यहाँ पर राइट आंसर है। तो ओके, ऑप्शन ए पे यहाँ पर मेंशन कर लेना कानपुर उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स पे पूछा गया है इसरो उपग्रह उपग्रह केंद्र कहाँ स्थित है। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है बेंगलुरु। कहाँ? बेंगलुरु में। Option B is the right answer. ये कर्नाटक की कैपिटल है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। ये लिखा है यहाँ पर इसरो, इसका मतलब होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। कई बार फुल फॉर्म पूछा जाता है तो ध्यान रखना है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसका जो हेडक्वार्टर होगा ये बेंगलोर में होगा। ओके, बेंगलोर को इलेक्ट्रॉनिक सिटी के नाम से भी जाना जाता है। ओके, भारत का उद्यान भी कहा जाता है किसे? बेंगलोर को। अंतरिक्ष सिटी के नाम से भी जाना जाता है किसे? बेंगलोर को। तो ये पॉइंट सभी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो ध्यान रखें। ओके, बेंगलोर को किस किस नाम से जाना जाता है? इलेक्ट्रॉनिक सिटी के नाम से, अंतरिक्ष सिटी के नाम से बेंगलोर को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है थर्टी सेवन। थर्टी सेवन पे बताया गया है क्वेश्चन पे विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा त्रिवेंद्रपुरम। ऑप्शन सी, कभी त्रिवेंद्रम लिख दिया जाता है, दिया जाता है Exams में, लेकिन ध्यान रखना मोस्टली त्रिवेंद्रपुरम दिया जाता है। ठीक है, option C is the right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे यहाँ पर मेंशन है इज द इज द ये लास्ट क्वेश्चन होगा यहाँ का, तो आप देख लें। इसका जो क्वेश्चन में पूछा गया था सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है, कई बार Exams में पूछा जाता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, तो ध्यान रखना। ये श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित है। कहाँ? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश। और ये पुलिकट झील से है यहाँ पर तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के बीच में यहाँ पर एक पुलिकट झील है। ये जो पुलिकट लेक है यहीं पर क्या है, आइलैंड है, तो उसी एक आइलैंड पे ये सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र बनाया गया, इसे सार के नाम से भी जाना जाता है। तो ध्यान रखना श्रीहरिकोटा में स्थित है, ये आंध्र प्रदेश की सीमा में पड़ता है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखना है अपने। ओके, अगर चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि डेली एक टेस्ट सीरीज अपलोड होती है जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, thank you.